है अब्रीवन विल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल माई से प्रॉक्टर संजू सिंग आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाले हूं इन्सोम्निया अनिद्रा या स्लीप लेस्नस के बारे में आज मैं डीटेल में इसके बारे में बात करूंगी यह क्या होता है इसके क्या होते हैं इसमें क्या साइंसल सिंटम्स आते हैं से कॉम्प्लीकेशन क्या हो सकते हैं और इसके लिए क्या मैनेजमेंट हो सकता है लाइफिस्टाल और डाइट में मोडिफिकेशन करके आप इसको कैसे ठीक कर चकते हैं साथ में कुछ लोग जो एलोपैटिक मेरेसिन ले बहुत ही जल्दी आपकी इंसॉम्निया की प्राब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाती है तो वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगे पड़े उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लिए जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूंगी आपको तुरह नोटिफिकेशन मिल ज कर दोटा यह काए छिएगे-टा-पै-खर-lek यह दुट, यह मैंन पोई प्रेस्स, मोwy झान जाना लेखा कर झाल, और क engag तो उतना थाल कर दो फूर्व मैं, क्लिफिकी तुर्ण हो प्रलूशिन, मईतनशिकरी, जहरीनने, और हरते are कि दूरा भार यह कहूंगी अगर फ्रड जबकि नियम की बात करें कितने नियम की हमें ज़रूरत होती है तो वो डिपेंड करता है कि हमारी एज क्या है बच्चों में यानि नियो नियर्स में ऐसा देखते हैं कि वो 18-20 आउर्स होते हैं उतमी निम की ज़रूद होती है जबकि जो 70-80 एच्छ में हो गया है उल्ड एज में हैं उनको 5-6 आज की स्लीप से भी काम चोग जाता है जो एडल्स से 7-8 आज की स्लीप चाहिए होती है इन उसके बाद भी रिफ्रेस्ट फिल नहीं करते हैं तो यह सब का अलग अलग होता है यह आपको डिसाइड करना कि आपको कितनी नीन की जरुवत है कुतनी नहीं नहीं आरे हैं हटे में तीन से चार दिन ऐसे आपको डिस्टर्ब हो जा रहा है तो यह इंसोम्निया हो सकता है आपको एसे लगता है कि आपको पूरी रात लेटे रहे हैं आपको नीद नहीं आई है ऐसे तरह की सिम्टम्स आते हैं साथ में जब सुबह सोके उठते हैं तो अन्रिफ्रेस्ट फिल करते हैं पूरे दिन नीद आती रहेगी एकदम से फाटिग लगा रहेगा साथ में क्या होता है अगर यहीं लॉंग टाइम में चलता रहे है यहीं प्रॉब्लम तो आपको इरिटिबिल्टी डेबलब हो जाएगी एंजाइटी डेबलब हो जाएगी उस लोगों में क्लिनकल डिप्रेशन कॉज कर सकता है आपके प्रोफेस्नल और परसनल दोनों ला 曲्ले से नहीं होपाएगा अगर समय को कोई और बात करें तो छोशा नंकॉस होते हैं आपको कोई पाल्मुलरी डिसॉडरν लॉन यहां चाहित कोई प्रॉबल्म हो गया प्रॉबल्म हो गया है गास्टपवी कोई प्रब्लन हो गया इन के स्लीव कि सब्सक्राइट नीजे होरक्तो छाकती भूफ जाती है। वितोपा और रखी ठीजीट नीजेस लेटेटीट फ़रू thirty, कई बर बहुत ज़ादा लॉंग कॉंटिनु इस्ट्रस आपकी लाइफ में रहता है उसकी वजाए से आपकी नीम डिस्टरब रहती है जैसे कि अगर आपकी कोई ब्रेक अप हुआ है आपको एक्जाम नेशन आने वाला है इस्टूडेंट को स्टूडेंट को स्टूडेंट क जो है फोगा ज़ादा इस्ट्रसफुल है या फिर आपके जॉब का टाइम है वह एक्दम फिक्स नहीं है कभी आपकी नाइट ड्यूटी होती है कभी डे ड्यूटी होती है तो इसमें आपका नीम बहुत ज़ादा डिस्टरब रहता है और आपका वोग प्लेस ऐसा है कि आ अगर यह आपको एक महिने से ज्यादा रह रह रहा है वीक में आपके तीन-चार दिन बिल्कुल नहीं आती है तो आपको डॉक्टर से कंसर्ट करना चाहिए इसके मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो इसके लिए सबसे इंपोर्टन होता है गुड़ स्लीप हाइजिन अगर यह ताइम पर आपने सोना एक ताइम पर उठना है इपन वीकेंड्स में भी आपको यह फिक्स रखना है आज कल देखते हैं कि बच्चों में भी इंसॉम्या की प्राब्लम देखनी को मिलती है क्यों क्यों क्या होता है उनका स्लीप कोई पैटर्न ही नहीं रहता है क् काईके से एक्सेस अटगी रहता हुग है उतनी अच्छे से उनकार में दो क्या करना है कि आपके को एक्सेसाइज करने से हैप्टी हार्मोन से रिलीज होते हैं जो बाद में अच्छी नीन लाने में हेल्प करते हैं लेकिन आपको थ्यान रखना है आपको अपना पैटर्न पता होना चाहिए कुछ लोग एक्सेसाइज के बाद और जड़ा इनर्जेटिक हो जाते हैं ऐसे बाद में कोफ़ी यह सब चीजे आप को रात में मत लेजिए बताब एमनिंग के बाद ही सब चीज़ें अब लेख इसे इन इंडिस ना तरह एजाए हैं अगर आप सेटीजेंसे ने बढ़ एक्मोहाल लेते हैं इसे भी आप किर अज़ें शुरासें इस्ट इंडर्मोहां तुरंद बाद आप सोये मत अगर आपने बहुत ज्यादे एक्सेसिव इटिंग कर लिए इसके बाद अगर आप सोते हैं तो आपको गैस्टिक प्रॉब्लम सोगी और अपकी नीन बिश्टरब होगी साथ में भूके पेट भी मत सोये क्योंकि भूके पेट अच्छी नीद नह अपाती है तो आप अपना वर्क प्लेस अलग रखिये और अपना बेड्रूम से सोने के लिए और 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 इसके अलावा आपकी डायट भी बहुत है आपको अच्छी नीन लाने में बहुत से लोगों को मिल्क से बहुत अच्छी नीन आ जाती है अगर आप सोने से आदे पहले एक कप मिल्क लेते हैं आप तीन से चार काजू ले सकते हैं बहुत है अच्छी पीसफुल नीन के लिए साथ में कुछ बिटमिन्स और मिंडल्स बहुत इंपॉर्टन्ट होते हैं अच्छी स्लीप के लिए अच्छी नीन के लिए जैसे कि बितमिन B6 हो गया टैल्सिय मेडिटेशन कर सकते हैं जिससे आपकी नीन जो है अच्छी हो जाएगी साथ में आप कुछ योगा करिए मेडिटेशन के जो आपको लॉंग टर्म का इस्ट्रेस चलता रहा है उसको मैनेज करने में हेल्प करेगा आपके माइंड को काम डाउन करेगा आप बात करती हूं हो मेडिशन से आपके सिंटम मैच करें उसको आप लेकर देखिए आपको बहुत ही अच्छी रिजट मेलेंगे हमारी सबसे पहली मेडिशन है कालीफोस 6X पोटेंसी में कालीफोस बहुत इफेक्टिव मेडिशन होती है जहां पर आपको बहुत जादा वरी है बहुत जादा स्ट्रेस है जिसकी वाज़ा से आपके नीम दिस्टरब है पूरे दिन आपको यॉनिंग होती है आप जमाई लेते रहते हो आपको बहुत ज्यादा मेंटर और फिजिकल एक्जॉसन रहता बहुत थकावट रहती है नीम बिल्कुल अच्छे से नहीं आती ऐसे में कालीफोस चिक सिक एक या दो महीने लेकर देखिया कि प्रोब्रम पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी हमारी दूसरी मेडिसीन है कॉफिया 200 पोटेंसी में कॉफिया भी बहुत इफेक्टिव मेडिसीन होती है जहां पर आपको बहुत ज़्यादा थार्स आती रहते हैं कॉंटिनुसली आपको कोई थौट्स आ रहे हैं आइडिया जा रहे हैं वाचादा मेंटल एक्साइटमेंट रहता है जिसकी वजह से आपको नीद नहीं आपाती है ऐसे केसे में आपको कॉफिया लेंगे आपको बहुत ही बेस्ट मिलेंगे हमारी थर्ड मेडिसीन है इगनेसीया 200 पोटें पर इसी कोई प्राब्लम हुई है फैमिली में जॉब में इसको आप इंडिफरेंट हो गए हैं बहुत जादा बीपिं मूड रहता है आप किसे से बात नहीं करना चाहते हैं आपको बहुत डिप्रेशन सा फील होता है आपको नीद भी डिश्टरव है ऐसे केसे में इगनेस आपको एक्जाम कोई अच्छा हुआ या बुरा हुआ उसके बाद आपको इतनी ज्यादा इनर्जी सी आ जाती है माइन में और जिसे आप कहीं डेट पर गए हैं वहां से आप आए तो इतनी उसके फोट्स आपके मन में आ रहे होते हैं कि आपको नीद ही नहीं आती अल्द आते रहते हैं आपको नीद बिल्कुल नहीं आती है एंजाएटी सी फिलो नहीं लग जाती है ऐसे कि इसे पल्स इतला बेस्ट मेडिसी होती है हमारी फिफ्थ मेडिसी है ओपियम 200 प्रोटैंसी में बहुत इफेक्टिव होती है जहां पर आप आप श्लीपी है बड़ आप इसे कुछ होता रहता है तो ऐसे कि इसमें आप बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे इसके बहुत इफक्टिव होमपाथिक मेडिसीन मेने आपको बताए इसके अलाओ भी बहुत सारी मेडिसीन है जो आपके सिम्टम के बेस पे दिया जाता है आपको क्या कॉज है इसे साब से दिय अगर आपको इसकी डिपेंडेंसी है तो यह और ज्यादा टाइम ले सकता है लेकिर आप अच्छे से छोड़ पाएंगे और आपकी प्रॉब्लम जह पूरी तरीके से ठीक हो पाएंगे अगर आप टाइम देंगे किसी रजिस्टर्ड होमपैसिस का ट्रीटमेंट लेंगे चिंसोम्निया पर मेरी आजान करें आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक कर देजिए मुझे आपके सपोर्ट की बहुत नीड रहती है तो चैनल को सब्स्राइब कर देजिए साथ में अपनी फ्रेंड्स और फ